नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। और थोड़ी सी बात करेंगे जो कल बी और बीटेक की जो प्रोव्हीजनल मेरीट लिस्ट आई उस पर बात करेंगे। हालांकि जो डाउनलोडेबल वर्जन है वो आज दोपहर तक भी डाउनलोड नहीं हो पा रहा था, सर्वर साइड एरर था और आज उन्होंने प्रॉब्लम फिर सॉल्व कर दिया। और आज फिर हम उस पर चर्चा करेंगे कि प्रोव्हीजनल मेरीट लिस्ट का Analysis करेंगे थोड़ा सा कि पिछले साल क्या डेटा था, इस साल कितने ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में है आ, या फिर कम है, आ, ये सारा बात हम करेंगे। और फिर ग्रीवेंस पीरियड में आपको आखिर क्या करना होगा और फिर आगे का क्या प्रोसेस है उस पर भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब वेबसाइट उन्होंने अपडेट कर दी है और यहाँ की जो मेरिट लिस्ट है वो अपलोड नहीं, सॉरी डाउनलोड नहीं हो रही थी, तो अब उन्होंने सेपरेट लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है और वह आप वहाँ से मेरिट लिस्ट डाउनलोड कर पाएंगे। उसके पहले थोड़ी सी चर्चा करेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज है कि ये क्या चीज़ है और ये क्या चीज़ है। मतलब यहाँ पे सेपरेट मेरिट लिस्ट बनाइए पीसीएम ग्रुप की और यहाँ पे एक और मेरिट लिस्ट बनाइए। मैंने तो कोई पीसीबी ग्रुप के लिए एप्लीकेशन नहीं किया था, फिर भी मेरा नाम इस मेरिट लिस्ट में है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कोर्सेस, जो टेक्सटाइल जैसे कोर्सेस है, उस कोर्सेस को फूड टेक्नोलॉजी जैसे कोर्सेस है अंडर इंजीनियरिंग के स्ट्रीम में, अंडर इंजीनियरिंग नहीं बोलेंगे हम उसे, अंडर टेक्निकल एजुकेशन के स्ट्रीम में, तो उनको उन्होंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, उनकी पात्रता अलग है। वहाँ पे पीसीएम के स्टूडेंट भी चलते हैं। जैसे आप अगर पीसीएम ग्रुप के स्टूडेंट्स हो और अगर आप फार्मेसी करना चाहते हो तो आप एलिजिबल हो, फार्मेसी का भी आप फॉर्म भर सकते हो। उसी प्रकार के ये जो शेड्यूल में दिए हुए एक सात आठ कोर्सेस है, जैसे कि मैंने कहा कि फूड टेक्नोलॉजी, टेक्सटाइल जैसे स्ट्रीम में जो इंजीनियरिंग के अंडर, जो टेक्निकल एजुकेशन के अंडर कोर्सेस आते हैं, तो उसमें एडमिशन अगर आपको लेना है तो वहाँ पीसीबी या फिर पीसीएम ये दोनों भी चलते हैं और इसलिए उनको अलग सेक्शन बना है, उनका अलग एडमिशन की प्रोसेस में उनको थोड़ा सा एलिजिबिलिटी अलग है। इसलिए आपका जो प्लेन इंजीनियरिंग में अपने ट्रेडिशनल कोर्सेज जो उसमें आप IT, comp IT भी जोड़ दो, लेकिन जो दूसरे आइडेंटिफाई किए हुए कोर्स उस पर हम चाहे तो सेपरेट वीडियो में चर्चा करेंगे कि आखिर कितने कोर्सेस है, कौन से कोर्सेस है। अगर आप चाहते हो कि मुझे ट्राई करना है यहाँ पर भी और मुझे फूड टेक्नोलॉजी में या फिर फूड टेक्नोलॉजी के समांतर कोर्सेज, टेक्सटाइल इंजीनियरिंग या फिर जो यहाँ पे आइडेंटिफाई किए हुए कोर्सेस है वहाँ पर भी मुझे एडमिशन लेना है, तो फिर आपका आपके पीसीबी के ग्रुप के आधार पर, पीसीबी के आधार पर आपका इस मेरिट लिस्ट में भी नाम आ जाएगा और चाहे तो आप उसका ऑप्शन फॉर्म भर सकते हो। अभी ऑप्शन फॉर्म में देखेंगे आपको सेपरेट ऑप्शन फॉर्म देते हैं या फिर इसी ऑप्शन फॉर्म में आपके लिए सेपरेट सेक्शन किया जाता है।
तो ये एक अलग है, अगर आप इंटरेस्टेड हो इन कोर्सेस में तो ही आप इसका विचार करें, नहीं तो हमारा जो पहले चलते आ रहा है इंजीनियरिंग के लिए वो यही मेरिट लिस्ट है पीसीएम ग्रुप वाली, और उसमें फिर महाराष्ट्र स्टूडेंट इसमें होंगे और फिर ऑल इंडिया स्टूडेंट्स इसमें होंगे। अगर जेई दी है तो ऑल इंडिया स्टूडेंट्स लिस्ट में आपका नाम होगा, और आपने अगर महाराष्ट्र सीईटी दी है तो और महाराष्ट्र कैंडिडेट तो आपका यहाँ पर होगा, और यहाँ पर भी डिफ़ॉल्ट आपका एक मेरिट नंबर उन्होंने दे दिया है, क्योंकि आप वहाँ पर भी डिफ़ॉल्ट एलिजिबल हो जाते हो। और जो प्राइवेट कॉलेजेस में पंद्रह परसेंट जगह होती है जो कि ऑल इंडिया लेवल से भरी जाती है, तो उसके लिए ये मेरिट लिस्ट काम आता है, और ये लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए तो इसकी चर्चा हम नहीं करेंगे। तो चलिए हम आपको ये तो हमने जान लिया कि दो मेरिट लिस्ट हमारे लिए महत्वपूर्ण है, एक है महाराष्ट्र स्टेट स्टूडेंट्स और दूसरा है ऑल इंडिया स्टूडेंट्स। तो महाराष्ट्र स्टेट स्टूडेंट जो है वो डिफ़ॉल्ट एलिजिबल और या फिर डिफ़ॉल्ट वो ऑल इंडिया स्टूडेंट्स भी होते तो उनका नाम उधर भी होगा। अगर आपने जेई नहीं दी तो भी सीईटी के बेसिस पर आपका उधर मेरिट नंबर होगा, तो कंफ्यूज मत हो जाइएगा। तो चलिए देखेंगे कि कितने ज़्यादा स्टूडेंट्स इस साल मेरिट लिस्ट में है पिछले साल की तुलना में। इसमें मैंने डिप्लोमा के स्टूडेंट्स नहीं लिए हैं। और बात करेंगे महाराष्ट्र स्टेट स्टूडेंट की और ऑल इंडिया स्टूडेंट्स की। तो ऑल इंडिया की, क्योंकि महाराष्ट्र के डिफ़ॉल्ट स्टूडेंट्स ऑल इंडिया के लिस्ट में होते हैं तो आंकड़ा ज़्यादा ही आपको दिखाई देता है। तो पिछले साल one lakh fifty four thousand two hundred and fifty one students merit list में थे, इस साल one lakh eighty eight thousand six hundred and sixty seven students merit list में दिखाई देंगे और वहाँ तकरीबन thirty four thousand four hundred and sixteen students ज़्यादा है। और फाइनल मेरिट लिस्ट में इससे में भी इजाफा होने वाला है, क्योंकि फाइनल मेरिट लिस्ट में आपको पता है पचास से सौ नंबर तक भी आपका मेरिट नंबर नीचे धकेला जा सकता है, क्योंकि नए स्टूडेंट्स इसमें ऑब्वियसली ग्रीवेंस के बाद इंक्लूड होते रहते हैं। तो फिलहाल की परिस्थिति ये है। पिछले साल one lakh forty two thousand three hundred and seventy six students merit list में थे महाराष्ट्र स्टेट कैंडिडेट्स, तो इस साल one lakh seventy eight thousand seven hundred and fifty four students merit list में है, तो तकरीबन thirty six thousand three hundred and seventy eight students इस साल महाराष्ट्र स्टेट के मेरिट लिस्ट में ज़्यादा है। अब चलिए ज़्यादा है लेकिन कौन से इसमें ज़्यादा है, सारे परसेंटाइल में ज़्यादा है या फिर थोड़े-थोड़े किसी पर्टिकुलर परसेंटाइल में ज़्यादा है, तो थोड़ा सा जायज़ा हम उसका भी ले लेंगे। तो महाराष्ट्र स्टूडेंट्स का हम पहले ले लेंगे, 24 और ये 23 का डेटा है। तो अगर हमने 99 टू 100 परसेंटाइल का अगर हमने सोचा तो इस साल 2837 स्टूडेंट्स है, ताकि पिछले साल थे 2519, 318 स्टूडेंट्स इस साल मेरिट लिस्ट में ज़्यादा है। उसी प्रकार से अगर हम 98 टू 98.99 मतलब 98 परसेंटाइल में हमने बच्चे देखे तो तीन हज़ार उनसत सिक्सटी नाइन स्टूडेंट्स है, उनहत्तर स्टूडेंट्स, और पिछले साल की बात किया जाए तो छब्बीस सौ के आसपास स्टूडेंट्स वहाँ पर थे और इस साल 403 स्टूडेंट्स उस पर्टिकुलर आपका जो परसेंटाइल है उसमें भी ज़्यादा है। और अच्छे जो कॉलेज हम माना जाता है महाराष्ट्र के टॉप पाँच छः सात कॉलेज, तो ये सारा खेल यहाँ तक ही चलता है। तो फिर आपको ये देखना पड़ेगा कि इस साल कितने ज़्यादा स्टूडेंट्स है और फिर कितने कॉलेजेस में कितनी सीट्स बढ़ी है, कोर्सेज कौन से बड़े हैं, तो उसके हिसाब से आपको ऑप्शन फॉर्म देने में भी या फिर ऑप्शन बनाने में भी, ऑप्शन निकालने में भी सहायता प्राप्त हो, ये डेटा उस पर भी काम आ सकता है। और 97 परसेंटाइल की बात किया जाए तो three three thousand one hundred forty five students पिछले साल के बजाय इस साल है। पिछले साल 2587 स्टूडेंट्स थे और 558 स्टूडेंट इस साल भी ज़्यादा है मेरिट लिस्ट में। उसी प्रकार 96 परसेंटाइल की बात करें तो 3039 स्टूडेंट्स इस साल है, तुलना में पिछले साल के 2486 स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में थे और तकरीबन तकरीबन 553 स्टूडेंट्स इस साल प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में ज़्यादा है। और जैसे कि मैं बार बार कहा, फाइनल मेरिट लिस्ट में इससे भी इजाफा होगा, इसमें भी इजाफा ज़रूर होगा। और अगर 95 परसेंटाइल की बात करें तो 3036 स्टूडेंट्स इस साल है, पिछले साल थे 2438 स्टूडेंट्स। और फिर इसका बात करें तो 598 स्टूडेंट्स ज़्यादा है। उसी प्रकार से 94 परसेंटाइल की बात करें तो 2855 स्टूडेंट्स पिछले साल 2400 स्टूडेंट्स थे, 455 स्टूडेंट्स इस साल ज़्यादा है। अगर 93 परसेंटाइल की बात करें तो 2971 स्टूडेंट्स इस साल प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में है, पिछले साल थे 2455 और 516 स्टूडेंट्स इस साल ज़्यादा है। और अगर हमने 90 से लेकर 92 परसेंटाइल तक भी हमने अगर देखा कि 93 तक बोलेंगे हम, 92.99, तो 8667 स्टूडेंट्स इस साल मेरिट लिस्ट में है और पिछले साल 6938 स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में, तो 1700 1700 से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स इस साल इस पर्टिकुलर में सॉरी परसेंटाइल में ज़्यादा है। तो आपको ज़्यादातर जो हमने टॉप टॉप ट्वेंटी भी बोला, टॉप ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव कॉलेजेस भी बोला, तो यहाँ तक तो भर जाते हैं। और ये स्टूडेंट्स का पूरा आंकड़ा बनता है 29,619 स्टूडेंट्स है 19 परसेंटाइल के आगे। और पिछले साल वही संख्या थी twenty four thousand four hundred and eighty nine जिनकी संख्या 90 एंड अबव परसेंटाइल के स्टूडेंट्स थे। तो तकरीबन 5130 स्टूडेंट्स का इजाफा इस साल हो गया है। तो आप देखिए आप कौन से परसेंटाइल के रेंज में आते हो और फिर उससे कितना फ़र्क फिर मेरिट पे पड़ेगा। इससे कंपैरिजन में सीट्स कितनी बड़ी है वो भी आपको ध्यान रखना होगा कि आपके टारगेटेड जो कॉलेजेस है वहाँ पर सीट्स कितनी बड़ी है, तो वो भी एक पैरामीटर, वो भी एक इफेक्ट डालेगा कट ऑफ पर या फिर आपके एडमिशन सिस्टम पर।
तो चलिए हमने देख लिया इसका। अब देखेंगे कि ऑल इंडिया स्टूडेंट्स में क्या फ़र्क है। तो ऑल इंडिया स्टूडेंट्स की बात करें तो नाइन्टी नाइन टू हंड्रेड परसेंटाइल के दरमियान फोर हंड्रेड सिक्सटी थ्री स्टूडेंट्स इस साल है, पिछले साल फोर हंड्रेड एटी टू स्टूडेंट्स थे। इस साल नाइन्टी एट टू नाइन्टी एट पॉइंट नाइन नाइन मतलब नाइन्टी एट के परसेंटाइल में सेवन हंड्रेड फिफ्टी फाइव स्टूडेंट्स से, पिछले साल थे सेवन हंड्रेड थर्टी सेवन स्टूडेंट, अठारह स्टूडेंट ज़्यादा है इस साल। ऊपरी के तौर पर जो हमने 99 टू हंड्रेड परसेंटाइल, वैसे भी ये स्टूडेंट्स इस जो सिस्टम है MHT CET वहाँ पे एडमिशन नहीं लेते हैं, वो जगह एक्वायर करते हैं, सीट ब्लॉक करते हैं, लेकिन वो हमने पिछले कई सालों का ये एक्सपीरियंस है कि टॉप के जो 99 टू 100 परसेंटाइल के स्टूडेंट्स हैं जेई वाले, ये महाराष्ट्र में जो MHT CET के थ्रू होने वाली एडमिशन सिस्टम है वहाँ पर एडमिट नहीं होते हैं, तो उनकी संख्या घट भी जाए तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। उसके बाद अगर 97 टू 97.99 का विचार अगर हम करें तो 927 स्टूडेंट्स इस साल मेरिट लिस्ट में है, पिछले साल 816 स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में थे, 111 स्टूडेंट्स इस साल बढ़े हैं। 96 परसेंटाइल की बात करें तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी वन स्टूडेंट्स पिछले साल थे 816 स्टूडेंट्स, एक सौ बहत्तर स्टूडेंट्स इस साल भी ज़्यादा है। 95 स्टूडेंट्स के 95 परसेंटाइल की बात करें तो 1015 स्टूडेंट्स इस साल है और पिछले साल से 122 स्टूडेंट्स इस साल ज़्यादा है। 94 परसेंटाइल की बात करें तो 1063 स्टूडेंट्स, जो कि 197 ज़्यादा स्टूडेंट्स है पिछले साल के 866 के मुकाबले। अगर हम बात करें 93 परसेंटाइल की तो 1102 स्टूडेंट्स है, 135 स्टूडेंट्स ज़्यादा है पिछले साल के नौ से सड़सठ के सड़सठ के मुकाबले। तो बात करेंगे 92 92.99 इन दो परसेंटाइल की, दो तीन परसेंटाइल की बीच में जो गैप है तो 3226 स्टूडेंट्स है। तो 92 92.99 के बीच में पिछले साल two thousand seven hundred and seven sorry seven hundred and eighty one students थे और वो तकरीबन 500 स्टूडेंट्स इस साल ज़्यादा है उस पर्टिकुलर स्पैन में भी। तो जैसे कि मैंने कहा ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है और इसमें फाइनल मेरिट लिस्ट में इजाफा होता ही है। ये टोटल स्टूडेंट्स 90 के आगे 9542 स्टूडेंट है, पिछले साल 8361 स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट में थे, 1181 स्टूडेंट्स इस साल ज़्यादा है। इस ऊपरी तौर पर भी हमने 90 से आगे देखा तो भी, तो ये भी आपको हेल्प करेगा कि पिछले साल के मेरिट लिस्ट और पिछले साल का जो कट ऑफ है उसे रेफर करने में आपको थोड़ा सा हेल्प इस डेटा से भी हो जाए, तो अच्छी बात है। तो चलिए बात करेंगे कि फिर क्या होगा। तो यहाँ पे हम डीपली एनालिसिस करके कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि फाइनल मेरिट लिस्ट के बेसिस पर ही एडमिशन होंगे।
जब फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी तो हम डीप एनालिसिस करेंगे, मतलब एससी के स्टूडेंट कितने हैं, एसटी के स्टूडेंट्स कितने हैं, एनटीवीजे के कितने हैं, ताकि कैटेगरी वाइज आपको पता चले कि कितना फ़र्क पड़ेगा और फिर हम सटीक अंदाज़ा लगा पाए कि फिर हमें जो कॉलेज चूज़ करना है उसमें कितना फ़र्क पड़ेगा पिछले साल के मुकाबले में। फाइनल मेरिट लिस्ट में कुछ स्टूडेंट बढ़ते हैं, बार बार मैंने कहा है वो तो बढ़ने वाले हैं। ऊपर के मेरिट लिस्ट में थोड़ा सा कम फ़र्क पड़ता है, लेकिन जैसे आप नीचे नीचे जाओगे तो फिर आपके मेरिट नंबर में पाँच से लेकर अस्सी सौ तक भी फ़र्क पड़ सकता है, आप नीचे फिसल सकते हो। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट सिर्फ और सिर्फ रेफरेंस के लिए होती है। आपके यहाँ पे कुछ गलतियाँ हैं तो सुधारने का मौका एक बार दिया जाता है, इसीलिए इसको प्रोविजनल कहते हैं। एक बार ये मेरिट लिस्ट आपने देखी, उसके बाद उस पर कुछ अगर चेंजेस है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन चेक करने के लिए बोला है, उसमें कोई भी बदलाव हो तो आपको अभी के अभी करना है। इस आज से तो शुरू हो चुका है आपका ग्रीवेंस पीरियड, उस ग्रीवेंस पीरियड में ही आपको ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, अगर आपने ई स्क्रूटिनी से फॉर्म भरा तो ऑनलाइन आप वो कंप्लेंट सॉरी ग्रीवेंस डाल सकते हो, और अगर आपने फिजिकल स्क्रूटिनी से भरा है तो आप स्क्रूटिनी सेंटर पर चले जाइएगा और फिर स्क्रूटिनी सेंटर पर जाकर आप अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करके आपके फॉर्म में जो भी बदलाव आपको करना चाहते हो, जो भी गलतियाँ हुई उसे आप ज़रूर सुधारें। और फिर फाइनल मेरिट लिस्ट के बाद कुछ भी बदलाव संभव नहीं होगा और केवल और केवल उस फाइनल मेरिट लिस्ट के बेसिस पर आपके एडमिशन सिस्टम फिर आगे के पूरे तीनों राउंड हो जाएंगे और स्पॉट राउंड भी उसी के बेसिस पर हो जाएंगे। तो ग्रीवेंस के बाद जैसे कि हमने डिस्कस किया कि फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी और जब फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी तो उसके साथ साथ हमारा पूरा शेड्यूल, तीनों राउंड का शेड्यूल वो भी आएगा और हमें ये भी पता चलेगा कॉलेजेस कब शुरू होंगे, फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और थर्ड राउंड कब आखिर कंडक्ट होगा। तो उस पर भी चर्चा हम जैसे आएगा कोई अपडेट जरूर करेंगे। रुकते हैं यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।